Hello students, maths class 4th, exercise 2.8। हमारा टॉपिक है Roman Numerals. Roman Numerals के लिए आपने इंट्रोडक्शन में पढ़ा होगा कि हम अल्फाबेट्स को यूज करते हैं, रोमन में लिखते हैं। Hindu-Arabic Numerals को हम अल्फाबेट यूज करके उसे रोमन में लिखते हैं। तो यहाँ पे हमने फर्स्ट क्वेश्चन है write Roman Numerals for each. Roman Numerals लिखने हैं हर एक के लिए जो नीचे आपको स्टेटमेंट गिवन है। हाँ जी, ए पार्ट, ए पार्ट में हमें क्या गिवन है? एट। एट को हम रोमन में लिखेंगे। हमें पता है हम पहले एट को लिखने के लिए हम पहले क्या लिखेंगे? फाइव लिखेंगे। फाइव को कैसे लिखते हैं? वी। फाइव को कैसे लिखते हैं? वी लिखते हैं। फाइव के लिए कौन सा सिंबल यूज करते हैं? वी। और वी में हम कितने ऐड कर देंगे? वी में फाइव में हम प्लस थ्री कर दें तो कितना बन जाएगा? एट बन जाएगा। तो यानी कि वी में वन टू थ्री, हमने थ्री ऐड कर दिया तो कितना बन गया? एट बन गया। वी और थ्री आई लिख दिया तो ये क्या बन गया? एट। यानी कि रोमन में हम एट को कैसे लिखेंगे? इस टाइप से। हाँ जी, नाउ बी, बी पार्ट में सिक्सटीन, सिक्सटीन को हम रोमन में कैसे लिखेंगे? पहले हम टेन, टेन प्लस सिक्स इस टाइप से लिखेंगे। टेन प्लस सिक्स, टेन के लिए कौन सा सिंबल यूज किया जाता है रोमन में? एक्स। टेन के लिए एक्स यूज करते हैं। और सिक्स को कैसे लिखते हैं? वी, यानी कि x plus V fifteen, fifteen plus one sixteen, तो कितना बन गया? Ten, ten plus five fifteen, fifteen plus one sixteen. Now C part, C में ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को हमने रोमन में लिखना है तो इसे कैसे लिखेंगे? Twenty plus five, twenty five को ट्वेंटी प्लस फाइव, यानी कि ट्वेंटी के लिए क्या लिखेंगे हम? ट्वेंटी के लिए हमें, हमारे पास रोमन में कोई अलग से सिंबल नहीं होता होता तो ट्वेंटी को हम क्या लिखते हैं? एक्स प्लस एक्स, यानी कि एक्स एंड एक्स, कोई भी सिंबल सेम इसके राइट में है तो यानी कि ये प्लस कर रखे हैं, दो सिंबल हमने एक साथ जो लिखे हैं यानी कि हमने इन्हें ऐड करना है। तो एक्स, टेन के लिए कितना, कौन सा सिंबल यूज करते हैं? एक्स। तो एक टाइम एक, वंस अगेन हम एक्स लिखेंगे यानी कि ten plus ten twenty. Now five plus करना है, ऐड करने के लिए हम राइट साइड लिखते हैं रोमन में, राइट साइड लिखते हैं, कोई भी उसमें नंबर ऐड करना होता है तो वी यानी कि ten plus ten twenty plus V I means five twenty five, कितना बन गया? Twenty five. Now D part solve करेंगे, डी कितना है? फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स है तो फोर्टी सिक्स को कैसे लिखेंगे? फोर्टी प्लस सिक्स लिखेंगे, फोर्टी प्लस सिक्स। तो फोर्टी प्लस सिक्स कैसे होगा? पहले हम फोर्टी लिखना पड़ेगा और फोर्टी कैसे लिखते हैं? थर्टी, अगर हमने अगर हमने थर्टी लिखना होता है तो हम ten plus ten plus ten यानी कि थ्री टाइम्स एक्स लिख देते हैं, लेकिन हम फोर्टी को फोर टाइम एक्स नहीं लिख सकते क्योंकि Roman Numerals में हमारा रूल है कि हम कोई भी सिंबल ओनली थ्री टाइम्स ही लिख सकते हैं, फोर टाइम उसे नहीं लिख सकते। तो हम फोर टाइम्स यहाँ पे एक्स नहीं लिखेंगे, तो फोर्टी को लिखने के लिए हम पहले फिफ्टी लिखेंगे और उसमें से टेन माइनस कर देंगे। फिफ्टी के लिए कौन सा सिंबल यूज करते हैं? एल। फिफ्टी के लिए एल सिंबल यूज करते हैं, तो उसमें से हम x माइनस कर देंगे तो फोर्टी बन जाएगा। फिफ्टी में से टेन माइनस करेंगे, टेन माइनस करने के लिए कौन सी साइड लिखते हैं? लेफ़्ट साइड माइनस करने के लिए किसी भी जो बड़े नंबर्स के लेफ़्ट साइड में कोई नंबर लिखते हैं तो उसका मतलब है कि हम माइनस कर रहे हैं। यानी कि 50 में से हमने एक्स लेफ़्ट साइड लिखा तो 50 में से एल में से एक्स माइनस है। यानी कि 50 में से 10 माइनस किया तो ये एक्सएल क्या हो गया? 40 और प्लस में सिक्स करना है। प्लस करने के लिए राइट साइड लिखते हैं सिक्स यानी कि we one यानी कि five plus one six V one ये सिक्स हो गया, यानी कि फोर्टी प्लस सिक्स ये कितना बन गया? Forty six. Now E part E part solve कर रहे हैं यहाँ पे। ई पार्ट में हमें कितना गिवन है? One hundred twenty five. One hundred twenty five को कैसे लिखेंगे? One hundred plus twenty plus five. हाँ जी, वन हंड्रेड के लिए कौन सा अल्फ़ाबेट, कौन सा सिंबल यूज़ किया जाता है? सी। वन हंड्रेड के लिए सी, सी में प्लस करेंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी को कैसे लिखते हैं? डबल एक्स, यानी कि टू टाइम्स एक्स यूज करते हैं। Ten plus ten twenty, twenty हो गया। अब फाइव, फाइव के लिए वी, तो ये कितना बन गया? One hundred twenty. Now F part, F part में क्या स्टेटमेंट गिवन है? Two hundred twenty seven. Two hundred twenty seven को हम लिखेंगे two hundred plus twenty plus seven. तो टू हंड्रेड के लिए क्या करेंगे? टू टाइम सी लिखेंगे, टू टाइम सी यानी कि सी प्लस सी। हंड्रेड के लिए क्या कौन सा सिंबल यूज करते हैं? सी। तो टू हंड्रेड है यानी कि टू टाइम सी कितना बन गया? टू हंड्रेड। अब इसमें ट्वेंटी प्लस करेंगे यानी कि टू टाइम ही हमें एक्स लिखना पड़ेगा, टेन प्लस टेन ट्वेंटी यानी कि hundred plus hundred two hundred, two hundred plus ten two hundred ten, two hundred ten plus ten two hundred twenty, two hundred twenty बन गया। अब सेवन प्लस करना रहेगा तो यहाँ पे सेवन प्लस कर देंगे, फाइव सिक्स एंड सेवन, तो ये बन गया two hundred twenty seven. Now G part, हाँ जी, जी पार्ट में two hundred forty six, two hundred forty six को हम कैसे लिखेंगे? इसे हम लिखेंगे two hundred plus forty plus six, two hundred plus forty plus six, इस टाइप से लिखेंगे। टू हंड्रेड के लिए वही एज इट इज हम टू टाइम सी लिखेंगे, सी प्लस सी यानी कि two hundred plus forty, forty हम कैसे लिखेंगे? फोर्टी लिखने के लिए जैसा हमने पहले बताया था कि हम फोर टाइम एक्स नहीं लिख सकते, फोर्टी लिखने के लिए हम पहले फिफ्टी लिखेंगे और उसमें से एक्स माइनस करेंगे, माइनस करेंगे मीन्स एल में से एक्स को, एल में से जो फिफ्टी में से टेन माइनस करेंगे तो हम उसे लेफ्ट साइड एक्स लिखेंगे। हमने हम यहाँ पे X, X L, X L mean forty और उसमें सिक्स प्लस करेंगे फिफ्थ फाइव एंड सिक्स यानी कि we one, ये कितना बन गया? Two hundred forty six. Now H part, H part है three hundred thirty three.
इसे हम कैसे लिखेंगे? इसे हम लिखेंगे three hundred plus thirty plus three, इस टाइप से हम लिखेंगे इसे। तो इसे लिखने के लिए हमें थ्री टाइम सी लिखना पड़ेगा। थ्री हंड्रेड लिख रहे हैं यानी कि थ्री टाइम सी लिखेंगे तभी थ्री हंड्रेड बनेगा, यानी कि hundred plus hundred, two hundred plus hundred, three hundred. C किसके लिए यूज किया जाता है? हंड्रेड के लिए। तो थ्री टाइम्स हंड्रेड हो गया, तो यानी कि three hundred plus thirty, thirty means three time X लिखेंगे। टेन के लिए हम कौन सा सिंबल यूज करते हैं? X plus X plus X, thirty plus कर दिया इसमें तो थ्री हंड्रेड थर्टी बन गया। अब इसमें थ्री प्लस करना है, थ्री के लिए आई आई आई, यानी कि थ्री टाइम वन लिखते हैं तो ये बन गया three hundred thirty six. Now I part and J part आप खुद से लिखोगे। हाँ जी, now question number two, write Hindu Arabic numerals for each. हाँ जी, अभी हमने क्या लिखा था? हिंदू अरेबिक में हमें गिवन थे, हमने उन्हें रोमन में लिखा था, लेकिन अब हम क्या करेंगे, हमें रोमन में, सेकंड क्वेश्चन में हमें रोमन में गिवन है, हमने उन्हें हिंदू अरेबिक में लिखना है। Now A L X one one, इसको हम हिंदू में लिखेंगे, यानी कि L means fifty, fifty plus X means ten plus one और वन टू, तो ये कितना बन गया? Fifty plus ten sixty, sixty plus two sixty two. हाँ जी, now B part, B part में है C X X V I I and I, three times I. अब इसे हिंदू में लिखेंगे, सी मीन्स क्या होता है हिंदू अरेबिया, हिंदू में सी कौन, सी किसके लिए यूज किया जाता है? हंड्रेड के लिए। हंड्रेड प्लस टू टाइम्स क्या ऐड कर रखा है इसमें, टू टाइम्स एक्स प्लस कर रखा है, यानी कि ten plus ten twenty, double X use कर रखा है मीन्स उसका मतलब है ट्वेंटी। नाउ यहाँ पे अब कितना प्लस कर रखा है, फाइव, फाइव में थ्री और ऐड करके यानी कि ये कितना बन गया एट, यानी कि प्लस एट। तो कितना बना इसे Hindu, one hundred plus twenty, one hundred twenty plus eight, one hundred twenty eight. हाँ जी, now C part, C part को कैसे लिखा, क्या, क्या स्टेटमेंट गिवन सी पार्ट के लिए, double C X L V and I. Double C means two hundred, C किसके लिए यूज किया जाता है, हंड्रेड के लिए, और टू टाइम सी यूज करके यानी कि टू हंड्रेड, टू हंड्रेड, उसके बाद एक्स एल। जब हम लिखते जा रहे हैं तो हम क्या होता है, जब उससे छोटा आता है फिर उससे छोटा आता है फिर उससे छोटा, तो उसको उनको हम डायरेक्ट प्लस कर देते हैं। हमने जैसे सी था उसके बाद एक्स आया था, फिर एक्स आया था, यानी कि सेम आए थे, फिर उनके बाद उनसे छोटा आया था। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, सी सी यानी कि टू हंड्रेड, उसके बाद एक्स और उसके बाद एल, यानी कि एक्स के बाद उससे बड़ा नंबर आ रहा है, एक्स होता है टेन और एल होता है फिफ्टी, एक्स के बाद एकदम से बड़ा नंबर आ रहा है, तो इसका मतलब है कि फिफ्टी में से एक्स को माइनस करना है, यानी कि जो ग्रेटर नंबर में से उससे इधर वाला नंबर है जो लेफ्ट साइड, उसे हमने माइनस करना है। तो हम इसमें से एल में से एक्स को माइनस करेंगे, एल में से एक्स को माइनस करेंगे तो एक्स एल ये हमारा कितना बनता है फोर्टी, एल फोर एल क्या हो, किसके लिए यूज किया जाता है? फिफ्टी के लिए। और फिफ्टी में से क्या कर रखा है? एक्स लेफ्ट साइड लिख रखा है, यानी कि फिफ्टी में से टेन माइनस कर रखा है तो ये फोर्टी बन गया। और प्लस में वी वी के राइट साइड वन लिख रखा है, यानी कि सिक्स प्लस में six two hundred forty six क्या हो गया ये? टू हंड्रेड फोर्टी सिक्स बन गया है। Now D part D part की स्टेटमेंट हमें गिवन है C C C L X I X हाँ जी टी थ्री टाइम सी दे रखा है, यानी कि थ्री हंड्रेड प्लस कर लिया हमने तीनों सी को एक साथ प्लस अब L X L X means fifty और फिफ्टी के राइट साइड में एक्स दे रखा है, ऊपर लेफ्ट साइड में दे रखा था तो फोर्टी बन गया था, अब राइट साइड में दे रखा है यानी कि प्लस में है, लेफ्ट साइड में होता है माइनस करते हैं एल में से एक्स, अब राइट साइड में तो एल में एक्स प्लस करेंगे यानी कि फिफ्टी में टेन प्लस करेंगे sixty. Now I X, I X कितना होता है नाइन, यानी कि टेन में से वन माइनस करना तो ये क्या हो गया नाइन, तो कितना बना Hindu-Arabic में थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन। हाँ जी, यहाँ तक हो गया, डी पार्ट तक हो गया। नाउ ई पार्ट सोल्व करेंगे। ई पार्ट में C L X X X V and three times I, ये स्टेटमेंट हमें गिवन है ई पार्ट के लिए। तो हम यहाँ पे सी, सी क्या लिखते हैं, hundred plus L, L means fifty plus three times X लिख रखा है यानी कि प्लस क्या करेंगे थर्टी प्लस एट। हाँ जी, अब हम इन्हें प्लस करेंगे तो कितना बनेगा hundred plus fifty, one hundred fifty, one hundred fifty में थर्टी प्लस करेंगे तो one hundred eighty, one hundred eighty plus eight, one hundred eighty eight, ये बन गया। Now E part, F part करेंगे सोल्व। एफ पार्ट में हमें स्टेटमेंट गिवन है C C L V I I. हाँ जी, सी टू टाइम सी लिखा है तो यानी कि टू हंड्रेड प्लस एल किसके लिए यूज किया जाता है फिफ्टी के लिए, यानी कि प्लस में फिफ्टी और उसमें क्या प्लस किया है फाइव प्लस टू यानी कि फाइव we और आई आई यानी कि फाइव सिक्स सेवन, कितना बन गया सेवन। तो कौन सा नंबर आया two hundred plus fifty, two hundred fifty plus seven, two hundred fifty seven. हाँ जी, नाउ जी पार्ट सोल्व करेंगे। जी पार्ट में हमें क्या स्टेटमेंट गिवन है X L X L I and X. हाँ जी, एक्स और एल पहले छोटा नंबर दिया है उसके बाद बड़ा नंबर दिया है, तो हम इसे क्या करेंगे, it means जो बड़े वाले नंबर में से है छोटा नंबर माइनस है। हमेशा जब प्लस करते हैं तो क्या होता है उससे आगे उससे छोटा नंबर आता है, उससे आगे उससे छोटा नंबर आता है, तो वो ऐड होते चले जाते हैं। बट यहाँ पे एक्स के जस्ट बाद एल आ रहा है तो एल तो एक्स से बड़ा होता है यानी कि एक्स तो टेन होता है और एल फिफ्टी होता है, तो यानी कि हम टेन इसके बाद क्या है, इसका इसका मतलब हुआ कि फिफ्टी में से एक्स माइनस करना है। तो फिफ्टी में से एक्स को माइनस किया, एल में से एक्स को माइनस किया, यानी कि फिफ्टी में से टेन को माइनस किया तो कितना आया? फोर्टी और plus I X I X कितना होता है? नाइन, यानी कि टेन में से वन माइनस कर रखे हैं तो nine is equal to forty nine. हाँ जी, now H part L X X and three times I. Statement हमें गिवन है एच पार्ट के लिए। हाँ जी, उसे सोल्व करेंगे। एल होता है fifty, fifty plus X plus X twenty plus three times one दे रखा है, थ्री टाइम्स आई दे रखा है, यानी कि three. Fifty plus twenty seventy, seventy plus three seventy three. Thank you.